हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का अपने इस YouTube channel star study centre में। स्टूडेंट्स कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी बढ़िया होंगे, आप सभी की प्रिपरेशन अच्छी चल रही होगी। आज के इस क्लास में हम सभी देखने वाले हैं पाठ्य पुस्तक रसायन विज्ञान में संकलित अध्याय एस ब्लॉक के तत्व, जिसके अंतर्गत क्षारीय धातु व क्षारीय मृदा धातु आती हैं, उस पर आधारित कुछ महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्न देखने वाले हैं। तो बने रहिए क्लास में तक। चलिए क्लास को शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है आप सभी के स्क्रीन पर, बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र केमिकल फार्मूला है। चार ऑप्शन है इसके लिए। पहला है N A H C O three, दूसरा है N A two C O three, तीसरा है N A two S O four और चौथा है एन ए सी एल। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा N A H C O three. यह बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र केमिकल फार्मूला है। बात करें इसके रासायनिक नाम की तो इसका रासायनिक नाम होगा सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। बात करें इसके रासायनिक नाम की तो इसका रासायनिक नाम होगा, केमिकल नेम होगा सोडियम कार्बोनेट। बात करें इसके रासायनिक नाम की तो इसका रासायनिक नाम होगा सोडियम सल्फेट। और बात करें एन ए सी एल के रासायनिक नाम की, केमिकल नेम की, तो इसका केमिकल नेम होगा सोडियम क्लोराइड, जिसे नमक या साधारण नमक भी कहते हैं। यहीं पर आपसे प्रश्न पूछ लिया जाए कि एन ए सी एल किस प्रकार का यौगिक है, तो किस प्रकार का भैया? आयनिक, आयनिक यौगिक है। अगला प्रश्न है, निम्न में कौन उच्चतम धन विद्युतीय तत्व है? चार ऑप्शन है इसके लिए। पहला है कॉपर, दूसरा है सीजियम, तीसरा है बेरियम, चौथा है क्रोमियम। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा सीजियम। यह उच्चतम धन विद्युतीय तत्व है। आपको बता दें, किसी वर्ग में तत्व के परमाणु क्रमांक में वृद्धि के साथ कौन सा लक्षण बढ़ता है? धन विद्युतीय लक्षण बढ़ता है। और तत्व जिनके आयनन विभव, आयनन एंथैल्पी का मान कम होता है, उच्चतम धन विद्युतीय तत्व होते हैं। अगला प्रश्न है, जब धावन सोडा को गर्म करते हैं तब निकलता है। चार ऑप्शन है इसके लिए। पहला है सीओ यानी कार्बन मोनोऑक्साइड गैस मुक्त होता है, दूसरा है सीओ प्लस सीओ टू यानी कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ कार्बन डाइऑक्साइड गैस मुक्त होता है, तीसरा है सीओ टू यानी कार्बन डाइऑक्साइड गैस मुक्त होता है और चौथा है जल वाष्प वाटर वेपर निकलता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा जल वाष्प निकलता है। जब धावन सोडा को गर्म करते हैं तब जल वाष्प वाटर वेपर निकलता है।
अगला प्रश्न है, क्लोरोफिल में उपस्थित क्षारीय मृदा धातु है। चार ऑप्शन है इसके लिए। पहला है मैग्नीशियम, दूसरा है बेरिलियम, तीसरा है सेलेनियम और चौथा है बेरियम। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा मैग्नीशियम। क्लोरोफिल में उपस्थित क्षारीय मृदा धातु कौन है? मैग्नीशियम है। अगला प्रश्न है, यम धातु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास one S two, two S two, two P six, three S one है, इसका ऑक्साइड होगा। इस प्रश्न का सभी लोग सही उत्तर क्लास एंड हो जाने के बाद नीचे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। चार ऑप्शन है, पहला है एम ओ, दूसरा है एम टू ओ, तीसरा है एम टू ओ थ्री और चौथा है एम ओ टू। अगला प्रश्न है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के विषय में सत्य कथन है। चार ऑप्शन है इसके लिए। पहला है, इसका उपयोग ब्लीचिंग पाउडर के निर्माण में किया जाता है। दूसरा है, यह एक हल्का नीला ठोस है। तीसरा है, इसका उपयोग सीमेंट के निर्माण में किया जाता है। और चौथा है, इसमें कीटाणुनाशक गुण नहीं होते हैं। इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा, इसका उपयोग ब्लीचिंग पाउडर के निर्माण में किया जाता है। यह कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के विषय में सत्य कथन है। इसका अध्ययन आप सभी ने कक्षा दसवीं के विज्ञान पाठ्यपुस्तक में रसायन विज्ञान के अंतर्गत किया होगा। आई होप सभी को याद होगा कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड ब्लीचिंग पाउडर के निर्माण में प्रयुक्त होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन जल में अविलेय है? चार ऑप्शन है इसके लिए। पहला है सोडियम फ्लोराइड, दूसरा है पोटेशियम फ्लोराइड, तीसरा है बेरिलियम फ्लोराइड, चौथा है मैग्नीशियम फ्लोराइड। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा मैग्नीशियम फ्लोराइड। यह जल में अविलेय है। आपको बता दें, मैग्नीशियम समूह में आने वाले तत्वों में बेरिलियम तत्व को छोड़कर अन्य तत्वों के फ्लोराइड जल में अविलेय होते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में सत्य कथन पहचानिए। चार ऑप्शन है इसके लिए। पहला है, वर्ग दो की धातुएं वर्ग एक की धातुओं से सघन और कठोर होती हैं। दूसरा है, वर्ग एक की धातुएं वर्ग दो की धातुओं की तुलना में कम विद्युत धनात्मक होती हैं। तीसरा है, वर्ग एक की धातुओं की प्रथम आयनन ऊर्जा वर्ग दो की धातुओं से अधिक होती हैं। और चौथा है, उपरोक्त सभी कथन असत्य हैं। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा वर्ग दो की धातुएं वर्ग एक की धातुओं से सघन और कठोर होती हैं। यह सत्य कथन है। बाकी जितने भी कथन दिए गए हैं यह गलत हैं।
अगला प्रश्न है, क्षारीय धातुओं का लक्षण नहीं है। चार ऑप्शन है इसके लिए। पहला है उच्च आयनन ऊर्जा, दूसरा है इसके आयन उत्कृष्ट गैसों के समान सम इलेक्ट्रॉनिक होते हैं, तीसरा है निम्न गलनांक और चौथा है निम्न विद्युत ऋणात्मकता। इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा उच्च आयनन ऊर्जा। यह क्षारीय धातुओं का एल्कली मेटल्स का लक्षण नहीं है। अगला प्रश्न है, क्षारीय धातुओं द्वारा संयोजी कोश इलेक्ट्रॉनों को आसानी से त्यागने की प्रवृत्ति इन्हें यानी क्षारीय धातुओं को बनाती है। चार ऑप्शन है इसके लिए। पहला है प्रबल अपचायक, दूसरा है दुर्बल अपचायक, तीसरा है दुर्बल ऑक्सीकारक और चौथा है प्रबल ऑक्सीकारक। इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा प्रबल अपचायक। क्षारीय धातुओं द्वारा संयोजी कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों को आसानी से त्यागने की प्रवृत्ति क्षारीय धातुओं को प्रबल अपचायक बनाती है। अगला प्रश्न है, सोडियम के धनायन Na पर एक पॉजिटिव चार्ज तथा मैग्नीशियम के धनायन Mg पर दो पॉजिटिव चार्ज में बड़ा है। चार ऑप्शन है इसके लिए। पहला है Mg पर दो पॉजिटिव चार्ज, दूसरा है Mg, तीसरा है Na और चौथा है Na पर एक पॉजिटिव चार्ज। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा Na sodium. Sodium के धनायन Na पर एक पॉजिटिव चार्ज तथा मैग्नीशियम के धनायन Mg पर दो पॉजिटिव चार्ज में कौन बड़ा है? सोडियम का धनायन बड़ा है। यही हमसे प्रश्न पूछा है, थोड़ा बझाकर पूछा हुआ है, इसलिए आपको प्रश्न को पहले ध्यान से पढ़ना है, उसके बाद सही ऑप्शन को टिक करना है। मैंने आवर्त सारणी की क्लास में बताया था कि कम धनावेश वाले आयन की त्रिज्या बड़ी होती है, तो किसकी कौन कम धनावेश रख रहा है? तो सोडियम कम धनावेश रख रहा है, इसलिए यह बड़ा होगा। अगला प्रश्न है, क्षारीय धातुएँ संबंधित हैं। चार ऑप्शन है इसके लिए। पहला है डी ब्लॉक से, दूसरा है पी ब्लॉक से, तीसरा है एफ ब्लॉक से और चौथा है एस ब्लॉक से। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा एस ब्लॉक से। यहीं पर आपसे प्रश्न पूछ लिया जाए क्षारीय मृदा धातुएँ संबंधित हैं, तो वहां पे भी सही उत्तर होगा एस ब्लॉक से। अंतिम प्रश्न है आप सभी के स्क्रीन पर, क्षारीय मृदा धातु एल्कलाइन अर्थ मेटल्स स्थित हैं। चार ऑप्शन है इसके लिए। पहला है आवर्त सारणी के बाईं ओर, दूसरा है आवर्त सारणी के दाईं ओर, तीसरा है बाईं व दाईं ओर दोनों और चौथा है इनमें से कोई नहीं।
ये दो ऑप्शन तो भैया नहीं होगा। अब बताइए आप सभी लोग, इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा आवर्त सारणी के बाईं ओर। क्षारीय मृदा धातु व क्षारीय धातु दोनों आवर्त सारणी के बाईं ओर स्थित हैं। स्टूडेंट्स, कैसा लगा क्लास नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ऑल पर जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि नोटिफिकेशंस के माध्यम से आप तक हमारी सारी वीडियोस पहुंचती रहें। अपनी तैयारी को मजबूत करने के लिए आप हमारे पेड ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में Instagram का लिंक है, आप वहां पर मैसेज कर हमारे पेड ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं और अपनी तैयारी को बेहतर से बेहतर बना सकते हैं।